तभी इंटरनेट में सबसे मोस्ट पॉपुलर चीज़ जो है वो है एआई। हम एआई को ढूंढ रहे हैं कि कौन से काम के लिए कौन सा एआई यूज़ करें। इतने सारे कंपनीज ने इतना सारा एआई बना लिया है कि हम खुद कंफ्यूज है किसको छोड़कर किसको यूज़ करें। तो आज का वीडियो आपके लिए मैं एक ऐसा चीज़ बताऊंगा कि इधर आपको एआई को ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप बस आपका काम क्या करना चाहते हो वो बस आप टाइप करना, आपके लिए एक एक एआई आ जाएगा। सो तब आप चूज़ कर पाओगे कि कौन सा एआई आपको यूज़ करना चाहिए। तो मैं आज पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा आपको डेस्कटॉप पे। सो चलो डेस्कटॉप में। तो हेलो गाइस, आ चुके हैं हम डेस्कटॉप पे और कोई भी ब्राउज़र पे जाओ और उधर गूगल पे सर्च करो futurepedia आई ओ या फिर futurepedia भी आप सर्च कर सकते हो। एंड ऊपर वाला जो लिंक मिलेगा futurepedia का, futurepedia.io, सो उधर क्लिक कर दो। एंड इधर आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जहां आपको भरपूर एआई का कलेक्शन मिलेगा। आपको इधर कुछ बुलेट पॉइंट दिख रहा है, चाहे आप कोडिंग का एआई ढूंढ रहे हो या फिर वीडियो का, तो एक क्लिक करते हैं कोडिंग का, तो कोडिंग रिलेटेड सारे एआई आ जाएगा। इधर आपको दिखा देगा कि कौन सा वाला फ्री है, कौन सा वाला फ्री ट्रायल आपको देगा, कौन सा वाला प्रीमियम है, पता नहीं शायद फ्री प्लस प्रीमियम प्रीमियम। और दोस्तों इधर आपको कुछ एक्स्ट्रा सर्च करना है, चाहे तो टेक्स्ट रिलेटेड टेक्स्ट क्या क्या कर सकते हैं हम, तो टेक्स्ट लिखकर सर्च कर रहा हूँ मैं, आप इधर देख सकते हो। हाँ, text to image, AI text assistant, paint by text, ऐसा कुछ मिल जाएगा। और voice mode text to song, आपको बहुत सारा एआई मिल जाएगा। और इधर से आप विजिट कर सकते हो लर्न मोड पे क्लिक करके। और दोस्तों आप आपके मनपसंद कैटेगरी में जा सकते हो, उधर से सर्च कर सकते हो। बेसिकली हम कह सकते हैं एक डिक्शनरी है एआई का। जैसे हम कुछ फाइल या फिर कुछ तरह तरह के वेबसाइट सर्च करते हैं गूगल पे जाकर, वैसे ही हम futurepedia पे आके एआई को सर्च करेंगे। Basically AI search engine is futurepedia. तो अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करो एंड प्लीज़ ऐसा इन्फॉर्मेशन वीडियो चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा।